नमस्कार दोस्तों, मैं जहांगीर तडवी knowledge Campus के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। knowledge Campus Indore MPPSC जो सिविल सर्विसेज होती है उसकी तैयारी करवाता है और मैं MPPSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग यूनिट नंबर सात का जो आपका टॉपिक है human बॉडी को कवर कर रहा हूँ। लास्ट लेक्चर में अपन ने पढ़ा है Digestive System की एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, जो आहार नाल को पढ़ा है। आज अपन पढ़ रहे हैं जो एसेसरी ऑर्गन्स है, इस आइडियली इसके अंदर जो Digestive System का जो पार्ट है, बचा हुआ जो पार्ट है अपना लीवर, पैनक्रियाज और गॉल ब्लैडर को आज अपन कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो जो, अ, हिप-, इसको बोला जाता है हिपेटोबिलियरी सिस्टम या और इसके साथ में होता है पैनक्रियाज, ठीक है। देखिए इसके अंदर ये जो है तो, अ, जिसको अपन आज पढ़ने वाले that is जैसे कि लीवर है, ये पूरा की पूरा क्या है, लीवर है, ठीक है। इसको बोला जाता है यकृत भी बोला जाता है। इसके लीवर के पीछे मतलब पोस्टीरियर में होता है गॉल ब्लैडर और यहाँ पर होती है पैनक्रियाज, ठीक है। तो तीन ग्लैंड्स को आप आज अपन पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इससे संबंधित क्या प्रश्न आते हैं अपन इसकी भी आज स्टडी करेंगे, ठीक है। तो देखिए जो हिपेटोबिलियरी सिस्टम है जो किससे मिलकर बना है, तो अपन देखते हैं लीवर मतलब यकृत, गॉल ब्लैडर और इसके साथ में पेनक्रियास ही मिलकर बना हुआ है, ठीक है। ये जो होता है तो जब भी फूड स्टमक के अंदर डाइजेशन होने के बाद में मतलब काइम के रूप में कन्वर्ट हो जाता है तो कहाँ चला जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, मतलब छोटी आंत का जो डिओडिनम होता है उसके अंदर आ जाता है और वहाँ पर केमिकल डाइजेशन होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर केमिकल डाइजेशन होता है, इसके साथ में कहा क्या होता है, इसमें एंजाइमेटिक डाइजेशन होता है। और उस डाइजेशन को करने वाले जो ऑर्गन है कौन से हैं अपना, पेनक्रियाज, लीवर और गॉल ब्लैडर। तो ये पूरा की पूरा डायग्राम है, मैं आपको बता दूं ये पेनक्रियाज है, ठीक है, ये लीवर है और ये जो ग्रीन वाला भाग है that is क्या है, ये है गॉल ब्लैडर, ठीक है। तो चलिए आगे अपन और पढ़ते हैं इसको। तो इसके पहले मैं आपको बता देता हूँ पेनक्रियाज। सबसे पहले अपन पढ़ रहे हैं पेनक्रियाज। अब ये पेनक्रियाज जो होती है तो लगभग बारह से पंद्रह सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, ठीक है, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर थिक होती है, ठीक है। अब ये कहाँ पर होती है तो मैं देख बताता हूँ आप लोगों को कि जो स्टमक होता है उस स्टमक का जो ग्रेटर कर्वेचर के पोस्टीरियर में होती है, ग्रेटर कर्वेचर के पीछे की ओर ये होती है। अब जो पेनक्रियाज है इसके अंदर क्या क्या होता है मैं आपको बताऊँ, हेड होता है, बॉडी होती है और टेल होती है। ये तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, ये इसका डिवाइड है ग्लैंड्स का, ठीक है। अभी जो डिओडिनम होता है ये डिओडिनम के साथ में जुड़ी हुई होती है दो डक्ट के साथ में, एक होती है पैनक्रियाटिक डक्ट और एक होती है एसेसरी डक्ट, ठीक है। इसके बाद में जब इस पैनक्रियाटिक डक्ट के साथ में बाइल डक्ट आकर जुड़ जाती है तो उसको हम बोलते हैं हिपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला। क्या बोला जाता है इसको, हिपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला। मैं आपको अभी यहाँ पर बता रहा हूँ, लेकिन इसको पिक्चर में जाकर, जाकर मैं आपको फिर से बताने वाला हूँ, ठीक है। अभी जो हिपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला जो होती है ना, ये जो होती है तो ये डायलेटेड कॉमन डक्ट होती है और ये लगभग 10 सेंटीमीटर जो होती है तो ये इंफीरियर होती है, नीचे की ओर होती है पाइलोरिक, पाइलोरिक स्फिंक्टर से, ठीक है। और इसके बाद हम देखते हैं हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला के अलावा वहाँ पर एक दूसरी डक्ट होती है, इसका नाम है एसेसरी डक्ट होती है। ये एसेसरी डक्ट क्या करती है, ये एसेसरी डक्ट पैनक्रियाज से आकर एम्प्टी हो जाती है किसमें, ड्यूडिनम में, और जो लगभग 2.5 सेंटीमीटर सुपीरियर होती है किसके, हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला के। इस स्लाइड में कुछ समझ में आया है तो ओके, अदरवाइज मैं आपको और डायग्राम की हेल्प से बताता हूँ। आप इन सब चीज़ों के स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है। अब देखिए हम पढ़ रहे हैं पेनक्रियाज। मैंने पेनक्रियाज के आपको बताया कि तीन पार्ट होते हैं, तीन भागों से मिलकर बना है। क्या है उसका बाद में हमने देखा है इसका हेड, बॉडी और टेल। तो ये जो पेनक्रियाज का जो आगे का हिस्सा होता है इसको बोला जाता है हेड। इसको क्या बोला जाता है, हेड बोला जाता है, जो किससे जुड़ा हुआ होता है, डिओडिनम से। ये जो भाग होता है इसको बोला जाता है बॉडी, और जो लास्ट का हिस्सा उसको बोलते हैं टेल। ये तो ये टेल है, ये पूरी पूरी क्या बॉडी है, ठीक है, और ये क्या है आपका हेड है। तो ये क्या है, इसके तीन भाग है किसके, पेनक्रियाज के, ठीक है। पेनक्रियाज के जो तीन भाग है। अब इसके बाद में मैंने आपको बताया था इसके अंदर दो डक्ट होती है। एक डक्ट कौन सी होती है भाई, इसके अंदर हमने देखा कि एक पैनक्रियाटिक डक्ट है और एक है एसेसरी डक्ट। तो ये जो पूरी पूरी डक्ट है इसका नाम है पैनक्रियाटिक डक्ट। ये क्या होती है, ये पूरी पेनक्रियाज में से पैनक्रियाटिक जूस को कैरी करके लेकर आती है। अब ये जो होती है, जो पैनक्रियाटिक डक्ट है, ये बायफर्केट हो जाती है और बना देती है एसेसरी डक्ट। तो ये है आपकी एसेसरी डक्ट, देखिए ये वाली, ये एसेसरी डक्ट है और ये होती है आपकी पैनक्रियाटिक डक्ट। अब इस पैनक्रियाटिक डक्ट के साथ में यहाँ से ऊपर से जो लीवर से आने वाली जो डक्ट है इसको अपन बोलते हैं बाइल डक्ट, ठीक है। कॉमन बाइल डक्ट जो होती है, ये देखिए बाइल डक्ट जो ग्रीन वाली है आकर कहाँ पे जो मर्ज हो गई है पैनक्रियाटिक डक्ट के साथ में, तो हम इसको बोलते हैं हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला। अभी जो हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला होता है, जो यहाँ पर जो होता है क्या, तो पाइलोरिक रीजन होता है, तो उसके लगभग 10 सेंटीमीटर पोस्टेरियर होती है, मतलब नीचे की ओर होती है, सॉरी इन्फीरियर होती है, और इससे लगभग 2.5 सेंटीमीटर क्या होती है, एसेसरी डक्ट होती है। तो ये है आपका पेनक्रियाज का एनाटॉमिकल पार्ट। इसके अलावा मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में बता रहा हूँ कि इस पेनक्रियाज के जो बनी हुई है, ये किससे मिलकर बनी, सेल से जो मिलकर बनी हुई है, तो उन सेल्स को क्या बोला जाता है मैं बताता हूँ आपको। इसको हिस्टोलॉजी बोलते हैं अपन। पेनक्रियाज की जो होती है इसके ग्लैंडुलर सेल से मिलकर बनी होती है, जिसमें 99% क्या होती है, एसिनी सेल्स होती है। क्या होती है इसके अंदर, 99% एसिनी सेल्स होती है, जो एक्सोक्राइन पार्ट है। एक्सोक्राइन पार्ट का मतलब ये होता है कि जो अपना जो सिक्रेशन होता है, जो जूस होता है, किसी भी ऑर्गन के ल्यूमेन के अंदर पोर कर देते हैं, मतलब उसमें अंदर उंडेल देते हैं, ठीक है। 99% तो इसके अंदर एसिनी सेल्स हैं जो क्या सिक्रेट करती है, डाइजेस्टिव एंजाइम बनाती है, जिसको पैंक्रियाटिक जूस बोलते हैं, जो कहाँ आता है, सीधा इस एसिनी सेल से जाता है पैंक्रियाटिक डक्ट के अंदर, पैंक्रियाटिक डक्ट के थ्रू कहा जाता है हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला, और एसेसरी डक्ट की मदद से कहा जाता है सीधा ड्यूडेनम में, जहां पर फूड को यह डाइजेस्ट करता है, ठीक है। तो हम देखते हैं इसके अलावा इसके अंदर होता है पैंक्रियाज किससे मिलकर बनता है, इसमें जो 1% सेल होती है पैंक्रियाटिक आइलेट्स होती हैं। पैंक्रियाटिक आइलेट्स होते बोलते हैं लैंगरहैंस ऑफ आइलेट्स बोलते हैं। इसमें 1% कर, सेल्स होती है, ठीक है। और ये है इंडोक्राइन पार्ट है। ये इंडोक्राइन पार्ट मतलब क्या होता है, इसमें जो बनने वाले हार्मोन्स हैं वो सीधा ब्लड के अंदर जाते हैं। इसलिए जो पैंक्रियाज होता है ना, पैंक्रियाज दोनों फंक्शन करता है, एक्सोक्राइन भी करता है, एंडोक्राइन भी बोलता है। इसलिए पैंक्रियाज को बोला जाता है मिक्स्ड ग्लैंड। क्या बोलते हैं पैंक्रियाज को? मिक्स्ड ग्लैंड बोलते हैं। ये आप लोग याद रखिए, इसको बोला जाता है मिक्स्ड ग्लैंड। ये एग्जाम के अंदर आता है प्रश्न, ठीक है। अब देखते हैं अपन कि जो हार्मोन सिक्रेट होते हैं पैंक्रियाज से वो क्या है, जैसे कि ग्लूकेगॉन। ग्लूकेगॉन सिक्रेट होता है अल्फा सेल से, देन होता है इंसुलिन वो सिक्रेट होता है बीटा सेल से, और सोमेटोस्टेटिन वो डेल्टा सेल से सिक्रेट होता है, ठीक है। और पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइडेज भी सिक्रेट होता है। तो पैंक्रियाटिक ये जो है अपना क्या है, इसकी कोशिकाओं से बनने वाले हार्मोन्स है या फिर एंजाइम्स है। आगे अपन देखते हैं कि कंपोजिशन क्या है पैंक्रियाटिक जूस है, क्योंकि अपन पढ़े डाइजेस्टिव जूस को, ठीक है। तो अपन देखते हैं कि जो पैंक्रियाज होता है उसमें जो पैंक्रियाटिक जूस बनता है एक दिन के लगभग 1200 से लेकर 1500 एम एल बनता है, ठीक है, डेढ़ लीटर के लगभग ये बनता है पैंक्रियाटिक जूस, ठीक है। इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, सोडियम कार्बोनेट्स होते हैं, बाइकार्बोनेट्स होते हैं, वाटर होता है, ठीक है। अब इसमें जो एंजाइम्स होते हैं वो पढ़ना थोड़ा जरूरी है, जैसे पैंक्रियाटिक अमाइलेज वो डाइजेस्ट करता है स्टार्च को, मतलब कार्बोहाइड्रेट को ये क्या करता है, डाइजेस्ट करता है। इसमें अंदर होता है ट्रिप्सिन, कीमोट्रिप्सिन, कार्बोक्सीपेप्टाइडेज और इलास्टेज होता है जो डाइजेस्ट किसको करता है, प्रोटीन को। इसके अलावा इसके अंदर प्रोटीन है, पैंक्रियाटिक लाइपेज होता है वो डाइजेस्ट करता है, ट्राइग्लिसराइड मतलब के फैट को ये डाइजेस्ट करता है। पैंक्रियाटिक जूस के अंदर होता है राइबोन्यूक्लिएज जो किसको डाइजेस्ट करता है, न्यूक्लिक एसिड मतलब डीएनए और आरएनए को डाइजेशन का ये काम करता है। तो इसका कंपोजिशन है पैंक्रियाटिक जूस का और हार्मोन्स के सॉरी एंजाइम्स के नाम है और कौन सा एंजाइम्स किसको डाइजेस्ट कर रहा है ये देख के रखा है, ठीक है। नेक्स्ट अपन देखते हैं लीवर। अब ये जो लीवर होती है ना, लीवर जो होती है इसको यकृत बोलते हैं। इसका वेट लगभग 1.4 केजी होता है एवरेज वेट, ठीक है। अपनी बॉडी की सबसे लार्ज ग्लैंड है, सबसे हैवी ग्लैंड अपनी बॉडी की, ठीक है। अपने बॉडी का इंटरनल सबसे बड़ा लार्ज ऑर्गन है ये, ठीक है। स्किन को छोड़ने के बाद में अपने बॉडी का दूसरा लार्जेस्ट ऑर्गन क्या है, लीवर है, मतलब यकृत है। अगर इंटरनल लार्जेस्ट ऑर्गन पूछे तो लीवर है, ठीक है। अब ये जो लीवर होता है ये क्या होता है, इंफीरियर होता है किसके, डायफ्राम के, मतलब डायफ्राम जो होता है हमारी चेस्ट कैविटी और एब्डोमिनल कैविटी को जो डिवाइड करता है उस डायफ्राम के नीचे होता है, ठीक है। और मोस्ट ऑफ द रीजन कहाँ पर होता है, ये कवर करता है, ये राइट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन को ये कवर करता है, ठीक है। और एपिगैस्ट्रिक रीजन होता है एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी का, ठीक है। इन दो रीजन्स के अंदर ये होता है अपना लीवर, ठीक है। जो लीवर होता है कंप्लीटली कवर किससे होता है, विसरल पेरिटोनियम से ये कवर होता है। इसके ऊपर जो लेयर चढ़ी हुई होती है प्रोटेक्टिव लेयर, उसको क्या बोला जाता है, विसरल लेयर बोला जाता है। अब ये जो लीवर होता है ये डिवाइड होता है प्रिंसिपल लोब्स के, जो दो लोब है इसका, तो कौन सा है, लार्ज राइट लोब, ठीक है, और स्मॉलर लेफ्ट लोब, मतलब दो इसके लोब है। एक बड़ा वाला जो लोब है वो लार्ज जो है तो राइट वाला है, और छोटा वाला कौन सा है, लेफ्ट वाला लोब होता है, ठीक है।
और ये डिवाइड किससे हुए दोनों लोब? फाल्सीफॉर्म लिगामेंट से ये डिवाइड्स हो गए हैं। यही चीज़ मैं आपको पिक्चर्स की हेल्प से भी बताने वाला हूँ, ठीक है। ये जो लोब होते हैं लोब्यूल्स के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है, छोटे छोटे भागों में, छोटे छोटे सेल्स के अंदर डिवाइड होते हैं, उसको बोलते हैं अपन लोब्यूल्स। एक चीज़ याद रखिए, लीवर के अंदर होती कुफर सेल्स। जो कुफर सेल्स क्या करती है, फेगोसाइटोसिस काम करती है, मतलब इंगल्फमेंट का काम करती है। जैसे भी लीवर के अंदर जब कभी भी कोई ऐसे बैक्टीरिया या फिर डेड सेल होती है उसको ये खा जाती है, तो उसको बोलते हैं कुफर सेल्स बोलती है, मतलब एक टाइप से सफाई का काम करती है। इसके अलावा यहाँ पर होती है हेपेटोसाइट सेल्स होती है। जो हेपेटोसाइट्स होती है तो क्या होती है, लीवर की सेल होती है हेपेटोसाइट सेल्स। और ये क्या करती है, इसका जो मेन फंक्शन है, इसका मेन फंक्शन होता है कि मेटाबॉलिक फंक्शन करना, सिक्रेशन करना और एंडोक्राइन फंक्शन करना। मतलब क्या करता है, मेटाबॉलिज्म जो होता है हेपेटोसाइट सेल्स के अंदर ही होता है। बाइल जूस सिंथेसिस भी कहाँ पर होती है, हेपेटोसाइट्स के अंदर ही होती है, ठीक है। तो देखिए आगे मैं आपको थोड़ा सा और बताता हूँ लीवर के बारे में और थोड़ा सा डायग्राम की हेल्प से भी अपने इसको समझेंगे। अब देखिए कि मैंने आपको जैसे बताया कि लीवर जो होता है तो इसके दो लोब होते हैं, ये राइट बड़ा लोब है, ये छोटा लोब है लेफ्ट वाला। ये डिवाइड है किससे, फाल्सीफॉर्म लिगामेंट से। मैंने आपको बताया था कि लीवर कहाँ पर है, posterior inferior to the diaphragm, diaphragm के इंफीरियर में होता है, ठीक है। तो इस टाइप से क्या होता है, अपना लीवर बॉडी का सबसे लार्ज ऑर्गन है। अब ये जो यहाँ से जो लीवर के जो हेपेटोसाइटिक सेल है, इससे सिक्रेशन होता है बाइल जूस का। अब जो बाइल जूस होता है कैसा होता है, येलो होता है, ब्राउनिश होता है और ऑलिव ग्रीन लाइट कलर का ये होता है। और इसके अंदर क्या होता है, डाइजेस्टिव सिक्रेशन होता है। इसके अलावा एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट भी होता है। एक्सक्रेटरी में जो किसी काम का नहीं है उसको बाहर से बॉडी से बाहर भेजने में ये काम करता है। अब जो बाइल जूस होता है, बाइल जूस को कैरी करने वाली सबसे छोटी डक्ट है, बाइल डक्ट है बोलते हैं इसको अपन, ठीक है। स्मॉलेस्ट बाइल डक्ट को क्या बोलते हैं, कैनालिकुलाई बोला जाता है, ठीक है। और ये कहाँ पर होती है, लोब्यूल्स के बीच में होती है। एक लोब्यूल से दूसरे लोब्यूल के बीच में बाइल जूस जाता है कैनालिकुलाई के मदद से। अब ये जो कैनालिकुलाई जो होती है, बाइल जूस को कैरी करती है कहाँ पर, हेपेटोसाइट से लेती है इसको और लार्ज बाइल डक्ट के अंदर इसको भेज देती है। लार्ज बाइल डक्ट के अंदर जाने के बाद में किसमें चली जाती है, हेपेटिक डक्ट के अंदर, ठीक है। तो देखिए ये हेपेटिक डक्ट है, तो लार्ज बाइल डक्ट से कहा जाती है, हेपेटिक डक्ट से। अब जो हेपेटिक डक्ट जो होती है तो दो हेपेटिक डक्ट होती है, राइट और लेफ्ट। ये राइट हेपेटिक डक्ट, ये लेफ्ट हेपेटिक डक्ट। ये आगे जाने के बाद में क्या बना बना देती है, कॉमन बाइल डक्ट बना देती है, ठीक है। और कॉमन बाइल डक्ट जो होती है तो कहाँ पे चली जाती है, सीधा डिओडिनम के अंदर, जहाँ पर क्या होता है, फूड का डाइजेशन होने वाला होता है। डिओडिनम के अंदर कैसे आती है, ये इसके थ्रू जाती है, हिपेटोपैंक्रेटिक एम्पुला के हेल्प से बाइल डक्ट्स के कहाँ चल, कहाँ चली जाती है, वो पूरा की पूरा बाइल जूस जाता है डिओडिनम के अंदर, ठीक है। तो इस लीवर के बाद में अपन अब देखते हैं लीवर के फंक्शंस। अब जो लीवर के फंक्शन है भाई, क्या फंक्शन है, तो मेटाबॉलिज्म का काम करता है। जैसे ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म करता है, ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन बोल सकते हो आप एक टाइप से। मेटाबॉलिज्म करना मतलब क्या, अगर ज़्यादा है तो उसको क्या करता है ये ग्लाइकोजन के रूप में इसको स्टोर करके रख देता है ग्लूकोज को, ठीक है।
अगर बॉडी के अंदर कम है ग्लूकोज का, ब्लड ग्लूकोज लेवल कम हो गया, तो उस ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज के, ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट कर देता है। ये मेटाबॉलिज्म का फंक्शन करता है अपना लीवर। इस प्रोसेस को आगे देखिए किस किस नाम से जानते हैं, तो इसको बोलते हैं ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब होता है ग्लाइकोजन का फॉर्मेशन फ्रॉम द ग्लूकोज। जो ग्लूकोज होता है वो कन्वर्ट हो जा रहा है किसके अंदर, ग्लाइकोजन, तो उसको बोला ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लाइकोजेनेसिस मतलब ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन करना, ग्लाइकोजेनेसिस ग्लाइकोजन का बनना। किससे बनेगा ग्लाइकोजन, ग्लूकोज से। उसके बाद में ग्लाइकोलाइसिस, लाइसिस का मतलब होता है ब्रेकडाउन और टूटना। तो हम देखते हैं ग्लाइको मतलब ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन का टूट कर ग्लूकोज का बनना, उसको लेंगे अपन ग्लाइकोलाइसिस। इसके अलावा है ग्लूकोनियोजेनेसिस। जेनेसिस हमें पता है नया, सॉरी जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन होना, नियो मतलब के नया, और ग्लूको मतलब ग्लूकोज, नए ग्लूकोज मॉलिक्यूल का बनना other than the carbohydrate, carbohydrate को छोड़कर दूसरे सब्सटेंस से जब कभी ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है तो उसको बोला जाता है ग्लूकोनियोजेनेसिस। अदर सब्सटेंस क्या होते हैं, जैसे प्रोटीन या फिर अमीनो एसिड से ग्लूकोज का जो बनता है तो उसको बोलते हैं अपन ग्लूकोनियोजेनेसिस। इसके अलावा जो होता है लीवर का दूसरा फंक्शन है अमोनिया कन्वर्जन करना। अमोनिया में कन्वर्जन करने का मतलब होता है जो प्रोटीन जब ब्रेकडाउन होता है तो अमीनो एसिड से जब अमीनो एसिड के अंदर कन्वर्ट होता है, उसका मेटाबॉलिज्म होता है, जिससे अमोनिया का फॉर्मेशन होता है। अभी जो अमोनिया क्या है थोड़ा सा ज़्यादा टॉक्सिक होता है, तो लीवर क्या करता है इस अमोनिया को कन्वर्ट करता है हाईली टॉक्सिक अमोनिया से किसमें, लेस टॉक्सिक मतलब कि यूरिया के अंदर इसको कन्वर्ट करता है, जो कि हमारे बॉडी से एक्सक्रेट आउट हो जाता है। ठीक है, तो जो अमोनिया है उसको कन्वर्ट कर देता है किसके अंदर, यूरिया के अंदर, जो हमारे यूरिन के साथ में बॉडी से बाहर चला जाता है। नेक्स्ट फंक्शन अपन देखते हैं तो प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म। प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म क्या करता है, लीवर क्या करता है, प्लाज्मा प्रोटीन की सिंथेसिस करता है। ठीक है, जैसे कि albumin, alpha and beta globulin का फॉर्मेशन करता है लीवर, लेकिन लीवर जो होता है तो गामा ग्लोबुलिन का सिंथेसिस नहीं कर सकता। उसके बाद में मेटाबॉलिज्म करता है फैट का। फैट का मेटाबॉलिज्म कैसा करता है कि जब ग्लूकोज हमारी बॉडी के अंदर अवेलेबल नहीं है तो फैटी एसिड होती है वो ब्रेकडाउन होकर हमें प्रोडक्शन देते हैं एनर्जी की, हमें एनर्जी, एनर्जी हमें मिलती है by the help of fat. ठीक है, ये लीवर करवाता है। इसके अलावा स्टोरेज का काम करता है लीवर, मतलब यकृत विटामिन और आयरन का स्टोर करता है। ठीक है, जैसे कि विटामिन जो फैट सॉल्युबल विटामिन होते हैं, विटामिन ए डी ई के, और उसके बाद में विटामिन बी ट्वेल्व को क्या करता है, ये स्टोर करके रखता है अपने बॉडी के अंदर लीवर। ठीक है, और स्टोर करता है आयरन और कॉपर को भी, जैसे मिनरल्स है ये। इसके अलावा ड्रग का मेटाबॉलिज्म होता है, जो भी अपनी, जो भी हम मेडिसिन इंटेक करते हैं वो भी मेटाबॉलाइज होती है लीवर के अंदर ही, मतलब वो अपनी बॉडी में यूटिलाइज होने के बाद में बॉडी से एक्सक्रेट होने के लिए रेडी हो जाती है मेटाबॉलिज्म होने के बाद में। देन बाइल का फॉर्मेशन जो कि हेल्प करता है कि इसके अंदर डाइजेशन करने में अपनी मदद करता है, फूड का डाइजेशन में। ठीक है, और ये जो बाइल जूस होता है ये स्टोर रहता है गॉल ब्लेडर के अंदर। जब हमारे डिओडिनम के अंदर फूड नहीं होता है ना तो ये गॉल ब्लेडर के अंदर ही स्टोर रहता है। जैसे ही गॉल ब्लेडर के अंदर जब फूड आता है तो फिर क्या होता है, सिस्टिक डक्ट के थ्रू क्या होता है, गॉल ब्लेडर से वो जूस जो होता है तो सिस्टिक डक्ट से कॉमन बाइल डक्ट में आके सीधा चला जाता है हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला के हेल्प से डिओडिनम के अंदर। ठीक है, तो ये थे अपने फंक्शंस थे किसके, लीवर के। और अपने लास्ट पॉइंट चीज़ है अपने पास में पढ़ने के लिए, that is the gall bladder. ठीक है, अब ये जो गॉल ब्लेडर होता है तो क्या होता है, पियर शेप का होता है। एक चीज़ तो याद रखना है, पियर शेप का 7.5 से लेकर 10 सेंटीमीटर ये कि इसकी साइज होती है। ठीक है, जो ग्रीन कलर का जो बना है ना, that is the gall bladder, ये होता है गॉल ब्लेडर। ठीक है, ये जो गॉल ब्लेडर की जो डक्ट होती है इसको सिस्टिक डक्ट बोलते हैं, और सिस्टिक डक्ट आगे जाकर ये कॉमन हिपेटिक डक्ट के साथ में मर्ज होकर क्या बना जाती है, कॉमन बाइल डक्ट बना देती है। ठीक है, तो बाइल डक्ट क्या करता है कि बाइल डक्ट जो होता है तो पोस्टीरियर होता है, किसके, लीवर के, लीवर के पोस्टीरियर होता है। ठीक है, हैंग होता है, लटका हुआ रहता है ये बाइल, अ, गॉल ब्लेडर। ठीक है, लीवर के मार्जिन के पास में। और ये गॉल ब्लेडर जो होता है तो कनेक्टेड होता है कॉमन बाइल डक्ट से by the help of the cystic duct, जैसा मैंने आपको इस पिक्चर के अंदर बताया। इसकी जो कैपेसिटी ओनली 30 टू 50 एम एल की इसकी कैपेसिटी होती है। और गॉल ब्लेडर का फंक्शन क्या है, बाइल को स्टोर करना। मेन फंक्शन क्या है, बाइल को स्टोर करके रखना है इसका। ठीक है, और क्या करता है ये, जब तक बाइल डक्ट, बाइल जूस इस गॉल ब्लेडर के अंदर रहेगा तो ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके कारण क्या होता है, बाइल डक्ट कॉन्सेंट्रेट होता चला जाता है। यही कारण ये होता है कि ये जो बाइल डक्ट जो, जो गॉल ब्लेडर है इसके अंदर गॉल स्टोन होने के चांसेस होते हैं। गॉल स्टोन क्यों होता है, क्योंकि जो बाइल जूस होता है उसके अंदर क्या होता है, सॉल्ट होता है, और सॉल्ट वहाँ पर अगर ज़्यादा टाइम पड़ा रहा तो वहाँ का वाटर एब्जॉर्ब हो जाएगा। वाटर एब्जॉर्ब होने के कारण क्या हो जाता है, वो ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट हो जाता है। ठीक है, ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट होने के कारण देखो लगभग 5 से 10 टाइम ये कॉन्सेंट्रेट हो जाता है, जिसके कारण से वहाँ पर बाइल स्टोन बनने के चांसेस होते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे अपने accessory organs, ideally glands of the digestive system. Again I, I would like to request you please like, share and subscribe our channel. Thank you.